गायत्री जी है अगरी फॉलर हमारे साथ स्वागत है मैम आपका वलो नमस्कार नमस्कार मैम नमस्कार हतीन साहब जैही स्वागत है गायत्री जी का आज मेरा प्रस्न पांचे प्रस्न है जी मेरा प्रस्न ये है कि मेरी भान है पचपन साल की जी पच्छ पंच साल उनका उमर है, तो उनका जो दात है, तो मतलब आधा होता चला जा रहा है, इसके बारे में बताईए, मतलब दात सब मतलब पतले होते जा रहे हैं, तेक है, और जैतून का सिरका जो है, अपने ठीका जी के लिए मंगाया था, तो वीज दिन तो की ये, और उसको जो है उनको पीते हैं न तो उनको मतलब की जिलाब होने लगता है मतलब टट्टी बढ़िया की क्या हुदा एक बार पीते मतलब की ज्यादा मतलब लाइट्रिंग होने लगता है ठीक है ठीक है तब जिस चीज के लिए लिया किस चीज के लिया उनों मतलब यह मतलब 42 साल है, मुझे भी ऐसा होने लगता है, और सीरका मैंने मंगाया है, आपके यहां कम्पिनी से, और जी हाँ, और जो है कि, मेरा जो है कि तीजिया का वज्जिया बन कई लिए, बोलिए, बोलिए जो है, यह तीन-चार दिन हो गया, मैंने आप से पूछा था एक लड़के के लिए, तो इसकी उमर मैंने 16 साल बताया था, लेकिन उसकी उमर रिष्टेदार है, उनका 19 साल है, तो लड़का पांच फीट, तीन इंच है, तो और लंबाही बढ़ाना चाहती है, तो बोले की लंबाही बढ़ती है, बढ़ती है, तो यही प्रस्ण है, और एक लड़का मेरा भी है, वो 18 साल का हो गया है, वो भी गौन मुरिंगा पी रहा है, लेकिन 2-3 इंच बढ़ा है, पीने से, दो 3 इंच बढ़ गया तो बहुत हो गया, हाँ और मैंने बताया कि मेरा लड़का जैसे लंबाई में मतलब पांच फीच साथ आठ हिंच है मैंने बताया उनको बोले कि हकीम साहथ से इस्तार से मानने पूछी एगा कि क्या लंबा लड़का हो सकता है तो मैंने कहा कि ठीक है और मेरे बहान के लिए जरूर बताईएगा दाथ उनका तो एकदम मतलब की छोटा-छोटा होता जा रहा है पच्पंच साल उनका उमर है तो हकेम साहब आपकी दवा जो गौन सिया है अपने पीटा जी के लिए लिए थी तो ओ तो एकदम ठीक हो गई मतलब उनको जना अब कुछ नहीं जुआ है यतना नस्तानती थी और पूरसी वाला संडास अभी तक यूज करते हैं और एक मेरी बहान थी बत्ती साल उमर है मतलब उनका उनको मतलब हाथ में इतना जंजनाट होती थी कि समान कोई पकरती थी गिर जाता था अब आपने बिना दवा के वो ठीक हो गई मतलब एक कंभे पर जो एक सर्साइज बताते हैं न तो एकदम ठीक हो गई अब उन लोगों को वो बोली कि मेरी बहान आ रहा है तो बोली कि मेरे लिए भी उनसो दवा पीछो उनके घर डाक्टर है तब भी और एक उनकी बहु है ह मुह में बहुत पड़ती हैं उसकी उमर है तीस साल मेरी बहान की बहु है ठीक ही ठीक है बहुत शुक्रिया देखिए हमें बड़ा अच्छा लगा आपसे बात करके और आप जिन घरों में डॉक्टर मौजूद हैं आप उन लोगों का इलाज कर दी है यह आपकी सलायत की ब बात करके और फिर आपकी बेहन के हाथ में जो जुन जुनी थी वो एक्सरसाइस से अच्छी करवा दिया आपने जो मैंने एक्सरसाइस बताई बस मैं ही चाहता हूं आप जूड़े रहे और यह फाइदा ऐसी पहुंचाते रहे हाला कि आप से तो कहने की जरूरत ही नहीं ह क्योंकि आप खुद ही लोग की सेवा कर रहे हैं जो लोग भी हमारे साथ चूड़ते हैं उन्हें भगवान फाइदा दे तो उन नुसकों को एकदम विस्तार से पहला दीजे ताके लोग रोगमुक्त जिंदगी गुजार सके अब सवाल बताई है बहन है 55 साल की दात कुले इन्हें खिलाया करें एक हफ़ते में दो बार जरूर दिया करें जो लोग भी 40 साल से जादे की उमर के हैं उन्हें हफ़ते में एक बार या दो बार कैल्सियम की गोली जरूर खानी चाहिए ताके दात सलामत रह सके नहीं तो वो छोटे होते जाते हैं गिरते जाते हैं पता चुना जो पान वाला पनवाडी पान पे लगाता है ना वो चुना एक चावल के बराबर एक गिलास दूद में मिलाकर एक हफते में एक बार पी लिया करें आपकी बेहन के लिए बता रहा और दूसरे सवाल बता है इनके जो जीजा जी हैं और गायतरी जी खुद जैतुन के सिर्के का इस्तमाल करें लेकिन मोशन हो रहे हैं हाँ उसकी काफी ताकतवर होता है यह दुनिया का सबसे तेज सिर्का है किसी किसी को ऐसा होता है तो जितनी खुराक आप ले रहे हैं उससे आधी कर लिजे, दो बाल ले रहे तो एक बार कर लिजे, दो चम्मच ले रहे तो एक चम्मच कर लिजे, आप स्वस्त जिंदगी गुजार सकते हैं बहन की बहूं हैं जिनके मूँ में छाले हो जाते हैं 30 साल की हैं धनिया का पाउडर 100 ग्राम और बड़ी इलाइची 10 ग्राम और छोटी इलाइची का दाना 5 ग्राम इनको खूब बारिक पाउडर बनाएं एक चम्मच खाएं और नमक जैतून एक चुटकी दो ग्लास पानी मिला करें इस पानी से रोजाना एक बार खा लिया करें पहुका भी अच्छा होना मुम्किन है और एक सवाल का जवाब ऐसे हकीम सब आपने दे दिया था विस्तार से जानना चाह रहे थे इनके रिलेटिव 19 साल का बच्चा है दाड़ी मूचे आ रही है हाइट बढ़ सकती है गौन मौरिंगा से देखिए बच्चों में नर और मादा लड़कियों में तो 16-18 साल तक हाइट बढ़ती है जहां तक हमारा अनुभव है और नर बच्चे यानि लड़कों में 18 से 20-22 साल तक भी गुनजाइश होती है आप कोशिश कर लिए देखिए आपका बच्चा ती नीच बढ़ा है और आप उनको मशवरा दीजे के आप कोशिश ज़रूर करें एक किराम रोजाना खाएं पानी दूद या नारियल पानी से और ये बहुत बड़ी बड़ा मामला होता है तीन इच हाइट मतलब इतना लंबा आदमी हो जाता है मैं नहीं हो सकता क्योंकि मेरी उमर नहीं है अब ग्रोथ की उनकी उमर है फाइदा भागवान करता है मेरे इसमें कोई हो नहीं गुंजाईश तो है तो अगर मेरी कोई तीन इंच हाइट बढ़ा दे तो मैं उसे कम असकम अगर आप उन्हें लंबा चोड़ा देखना चाहते हैं अगले कॉलर है कटनी से अनिता जी स्वागत है आपका नमस्ति मेडम नमश्कार मैं नमस्ति सर जाहिन स्वागत है अनिता जी इस महिने बाद कॉल लगा है बहुत परिशान रहे पहले बात हो जाती चीज यह वह एक महिने बाद चल रहा है एक महिने से सर आज फोन लगा है जाका सर हमारे तीन सवाल है हम और जैसी बात नहीं कर पाते सर आप से लेकिन हमारा अगर आप उत्तर देती रहें तो हम आपके बहुत से क्रगजार रहेंगे सर जरूर जरूर हम सबका अच्छा जवाब देते हैं आप कैसी भी जवाब में बात करें अब यह मैं टीवी खराब हो गए ती सार आमने दूसरे देंसे रुआ लेगी और मन नहीं लग रहा था प्रोग्राम नहीं देख पा रहा थे तो यह से खाने नहीं कहाया हो तर इसनी हैवेट हो गई है आपकी क्या बता है सार और आपकी दबाए अब आपकी दबाए अब हमारे जीजेगी हैं उनको जैतूल का सरका से फादा तो है सरीधाल का हो गया है लेकर उनके पेट में 24 गंटे गैस बनी जैती सार बहुत परिसान रहते और खाना आना भी नीखा पाते सार बों कहते रहते कि हमारे मतलब पेट में बहुत ज्यादा गैस बन रही एक देन तो सरै बहुत कुझली हो रहा कि जе हह पायल भटते हैं ऊसके कपहफे स्प्रादन से इतमे खुझली हो रहे हो लालços पढ गया है और चोटी वाली उंफल्श को स्टी बहुत तर उनल्डही पांधाना थूशली हो लाला निशंचों ऴया लेकर है सरीक हुत प्रम लगा आना और तीसरे सवाल हमारी बच्ची हैना सब तो उसके भृतनों के नीचे जो मास होता है पिद्लियों का अंदर बस दाद होता है सर बाहर कुछ नहीं होता है बाहर अच्छी है लुए उमर के तनी है बच्ची की? बच्ची की उमरे 30 साल है सर, 30 साल? त्रीक है सर झान के reachman उनको ऐसी डिटी की दवा ऐलोपेज भी दिला सकते हैं अगर जरूरत पढ़े तो और जो सिर्का पी रहे उस जितना पीते हैं उससे आधा पीए और एक चमच धनिये के पाउडर के साथ ले पानी में मिला के तो उनको पूरा फायदा मुम्किन है और कभी भी जरूरत पढ़ किसी भी दवा की फौरी तो पर तो आप डॉक्टर की दवा भी इसके साथ में ले सकते हैं मेरी तरफ से इंकार नहीं है तो ये तो जीजा जी का सवाल हुआ और बच्ची को आप गौन सिया एक खुराग दिया नाश्टे के बाद अधा गिराम और अधा गिराम शाम को कमू बच्चियां बहुत जल्दी अच्छी होती जब फाइदा हो जा जब उन्हें रोग देना और पैरो में इनके खुजली है निशान हो रहे हैं देखिए खबरदार हो जाई है और गौन चिलगोजा एक चुटकी रोजाना खाए बस एक बार बहुत तेज होता है और एक चु की नमक, जेतुन, दो गिलास, पानी मिलाके इस पानी से 24 घंटे में एक खुराक खालिया करें अगर आप हफता दो हफता ही लेंगे तो आपकी ये परिशानी जो उंगली में और पानी आ जाता है और ये हो जाता है तो आपको फाइदा होना मुम्किन है पंजाब से हैं शा मुम्किन है एक थो नडी सीयगोंदमगाइं सिगी साओ राम हुए है एक अपना प्राइदेश के शोले देखे देखे हैं फेर् frameworkा दो जेसे अगारें घड़ें तो चाहरें दो जास्य के अग थो नइन दौना ले रही हैं एक मैं दो चाम चोब देले से लह रहें हैं और र कुछ फायदा शुरू होता है नहीं? जिसना मेरे गिनों दर्द कट गया मतलब पैरा से सोज नहीं है यह ना ठीक ठीक जितने दिन से आप ले रहें उतना फाइदा उससे ज्यादा ही फाइदा है यह रोज आना थोड़ा सा फाइदा करता है और यह दवाय आप लेते रहें बहुत जंदी ना करें दो-तीन महिने श तूट रहा है तो बदाम का तेल दो-तीन चमच एक कब दूद गरम में मिलाकर रोजाना एक बार पिया करें आपका कब्स भी तूटना मुम्किन है